मैं हूं जुल्फी सुल्ताना और आप देख रहे हैं aapki awaaz। Third wave related latest updates ये रही। Third wave related first weekend curfew शुरू हो चुकी है और पुलिस जो है वो तमाम रोड्स में बैरिकेड्स डाल रही है। ये बैरिकेड्स मंडे की सुबह पाँच बजे तक रहेगी। लोगों को रोड पे जाना स्ट्रिक्टली मना किया गया है और जब तक ज़रूरी ना हो ये ना जाएं। कोई भी पासेस नहीं इशू किए जाएंगे और पुलिस स्ट्रिक्टली मूवमेंट्स पे नज़र रखेगी। हेल्थ एक्सपर्ट्स का कहना है कि Weekend Curfew ज़रूरी थी और कहा कि यह कर्फ्यू बेवजह की क्राउडिंग्स और ट्रैवलिंग को प्रिवेंट करेगी। पिछले वीक में ये नोट किया गया था कि पब्लिक और टूरिस्ट स्पॉट्स में हेवी रश यानी ज़्यादा भीड़ थी क्योंकि लोग जो हैं वो वीकेंड्स में ट्रैवल कर रहे थे। अब जो Weekend Curfew होगा तो एक बड़ी ब्रेक होगी। वहीं ट्रेड एक्टिविस्ट सज्जन राज मेहता का कहना है कि तकरीबन 60% ऑफ रिटेल सेल जो है वो वीकेंड्स के दौरान होती है और 40% ऑफ जो है बिजनेस का वो मंडे और फ्राइडे के दरमियान होता है। और कहा कि किसी भी तरह का लॉकडाउन इम्पोज करने से पहले गवर्नमेंट को ये कंसिडर करना चाहिए। वहीं Manoj Singh, cluster director karnataka Nexus Malls ने सोर्सेज से कहा कि हम अप्रिशिएट करते हैं जो भी सरकार स्टेप्स लेती है वायरस को स्प्रेड होने से रोकने के लिए, लेकिन मैं ये सरकार से गुजारिश ये भी करता हूँ कि वो इस बात से भी रिकंसिडर करें कि अगर वीकेंड्स में मॉल ऑपरेट नहीं करेंगी तो इसका मतलब 50% ऑफ जो बिजनेस होगा वो उसका लॉस होगा। और साथ ही साथ ये भी कहा कि तकरीबन 15 से लेके 25% ऑफ लोग जो हैं वो ऑलरेडी कम हो चुके हैं। मनोज सिंह का ये भी कहना है कि वो कोविड नाइन्टीन एस ओ पीज जो है उन्हें फॉलो किए हैं और मॉल जो है वो सेफ हैं शॉपिंग के लिए। अनलॉक फेसेस के दौरान मॉल्स लास्ट में ओपन किए गए थे और इससे पहले 18 मंथ्स में बहुत ही बुरा इम्पैक्ट हुआ है और फिर से ये रिस्ट्रिक्शन जो है बहुत ही नुकसानात में डालेगी। जहां सोर्सेज के मुताबिक रेवेन्यू मिनिस्टर आर अशोक और होम मिनिस्टर अरागा जनेंद्र ने वार्न किए थे कि अगर केसेस कम नहीं होंगे तो लॉकडाउन होंगे। वहीं हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर के सुधाकर ने कहा कि lockdown was no more a remedy और साथ ही साथ कहा कि फ़िलहाल के लिए वो कंसिडरेशन भी नहीं है, यानी कंसिडरेशन सरकार के आगे नहीं है। एक्साइज मिनिस्टर के गोपालैया ने कहा कि वीकेंड जो है वो इस दौरान के बीच, अ, लिकर की सेल जो होती है वो सस्पेंड रहेगी, यानी बेंगलोर में ज़्यादा केस पाए जाने की वजह से ये डिसीजन लिया गया है कि लिकर शॉप जो है वो वीकेंड में बंद रहेगी। बेंगलुरु पुलिस कमिश्नर कमल पंत ने लोगों से अपील की है कि वो बेवजह बाहर ना निकले, सिर्फ एसेंशियल्स और मेडिकल सर्विसेज की एक्टिविटीज़ ही को अलाउ की गई है।
जो भी लोग हॉस्पिटल जाएंगे उन्हें वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स या उसके रिलेटेड पेपर्स दिखाने पड़ेंगे, यानी प्रोड्यूस करना पड़ेगा। और कोई भी रूल्स को वायलेट जो करते हैं तो उनके खिलाफ नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत स्ट्रिक्टली एक्शन लिया जाएगा। गवर्नमेंट की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस अनाउंस करने के चलते कई सारे कॉलेजेस जो है वो प्रोटेस्ट किए ताकि ऑफलाइन क्लासेस कंडक्ट किए जा सके। इसी के चलते ये डिसीजन लिया गया कि जो भी कॉलेजेस विश्वेश्वरैया टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड हैं उन्हें फंक्शन करने की परमिशन दी गई है, जो कि बेंगलोर अर्बन डिस्ट्रिक्ट्स में आते हैं। इन यूनिवर्सिटीज़ को जो है वो एस ओ पीज़ यानी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है, गाइडलाइन जो है, उन्हें फॉलो स्ट्रिक्टली करना पड़ेगा। लॉ फर्म्स भी फंक्शन करेंगी। जी हाँ, फ्राइडे को रूल्स रिलैक्स किए गए और नए रूल्स के मुताबिक ऑफिसेस ऑफ एडवोकेट जो है, लॉयर्स, लॉ फर्म जो है वो फंक्शन कर सकती है 15% ऑफ स्टाफ के साथ, लेकिन इन्हें भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है वो स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा। Thank you for watching Aapki Awaaz. Do like, share and comment our videos and please do follow COVID appropriate behaviours guidelines और stay safe, stay home, because अब जो है थर्ड वेव शुरू हो चुकी है। Thank you. This is Zulfi Sultana for Aapki Awaaz.